Hello and welcome to loveneesh sirkiclass. आज की ये शिक्षा निदेशालय राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली की worksheet worksheet नंबर 16 जो कि कक्षा आठवीं के विद्यार्थियों के लिए है, यह ली गई है गणित विषय से। और आज हम जिस टॉपिक की बात इस विषय में, इस worksheet में कर रहे हैं, जिस टॉपिक को हम सीखेंगे, वह है दशमलव संख्याओं का वर्गमूल। तो आज हम इसमें दशमलव संख्याएँ जो होती हैं, उनका वर्गमूल निकालना सीखेंगे। आपको याद है ना, पिछली worksheet में तो हमने वर्गमूल का अनुमान लगाया था। आज हम दशमलव संख्याओं का वर्गमूल निकालते कैसे हैं, उसकी विधि को समझेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं मेरे साथ और समझने की कोशिश करते हैं। तो दशमलव संख्या पैंतालीस दशमलव आठ सात छः को देखो। इसमें दो हिस्से होते हैं। एक को हम कहते हैं पूर्णांक हिस्सा, जो कि दशमलव के बाईं तरफ होता है, लेफ्ट तरफ होता है, और जो दशमलव वाला हिस्सा होता है वो दशमलव के दाईं तरफ होता है, यानी कि राइट हैंड की तरफ। लेफ्ट हैंड पर पूर्णांक वाला हिस्सा और राइट हैंड पर दशमलव वाला हिस्सा। दशमलव के बाईं ओर पूर्णांक और दशमलव के दाईं ओर दशमलव भाग है, जैसा कि मैंने अभी आपको समझाया। तो अब हम दशमलव संख्या का वर्गमूल निकालते हुए कुछ नियमों का पालन करेंगे जरूर, और उन्हें हमें ध्यान में रखना भी पड़ेगा। वो नियम क्या है देखते हैं एक बार। तो पहला नियम है कि पूर्णांक हिस्से और दशमलव हिस्से के अलग-अलग जोड़े बनाने हैं। हमें जो भी काम करना है, आप देखेंगे आगे इसमें जब हम विधि सीखेंगे तो हम जब भी संख्या को भाग कर रहे हैं तो जोड़े बना बनाकर ही कर रहे हैं। पूर्णांक हिस्से और दशमलव हिस्से के जोड़े दशमलव स्थान से बनाने शुरू करेंगे। सुविधा के लिए जोड़ों पर बार लगा सकते हैं। फिर साधारण अंकों की तरह ही वर्गमूल ज्ञात करेंगे और जैसे हम भाग करते हैं ना उस तरीके से करेंगे, लेकिन थोड़ा सा अलग है। फिर एक उदाहरण की सहायता से जरा इसको समझें। दशमलव संख्या पैंतालीस दशमलव आठ सात छः हमने ली और इन नियमों को अपनाया। तो सबसे पहले क्या करेंगे, पूर्णांक हिस्सा 45 है इसमें, मैंने बताया था दाईं तरफ, तो इकाई के अंक से 45 से जोड़े बनाना हमने शुरू किया। अब दशमलव वाला हिस्सा लिया। दशमलव वाले हिस्से में तीन अंक हैं, दशमलव आठ सात छः, तो दशमलव स्थान से जोड़े बनाना शुरू किया तो एक तो बन गया आठ और सात का जोड़ा और एक रह गया छः, तो छः का जोड़ा बनाने के लिए हम उसमें जीरो अपने आप से लगा सकते हैं। नियम लगाने पर अंक ऐसा होगा, 45 का एक जोड़ा, सतासी हो गया और साठ हो गया। हालाँकि इसको हम अलग अलग पढ़ते हैं, जो दशमलव के बाद अंक होते हैं उनको अलग अलग पढ़ते हैं। तो चलिए अब हम दो वर्गमूल के उदाहरण देखते हैं और समझते हैं कि आखिर ये विधि होती क्या है। तो आप इसको ध्यान से समझिए, फिर हम अपने प्रैक्टिस के क्वेश्चन करेंगे। तो पहला उदाहरण है कि दो दशमलव सात दो दो पाँच का वर्गमूल ज्ञात करें। तो सबसे पहला जो स्टेप वो है, याद रखिएगा स्टेप नंबर वन, हमें जोड़े बनाने हैं, जिनके जोड़े बन सकते हैं। तो अगर आप देखेंगे जो पूर्णांक वाला हिस्सा है, लेफ़्ट हैंड तरफ़ वाला हिस्सा, वहाँ पर तो एक ही अंक है तो उसको एज इट इज़ आप रहने दीजिए। फिर आप दशमलव से शुरुआत करते समय बनाएँ तो पहला जो जोड़ा बनेगा सात और दो का बनेगा और दूसरा जोड़ा दो और पाँच का बनेगा तो इस तरह से जोड़े बन जाएँगे। अब इसका जो चिन्ह है, इसकी क्रियाविधि इस तरीके से, जैसे हम एलसीएम करते हैं ना, वैसे ही हमें निशान बनाना है। तो यहाँ हमने संख्या रखी दो दशमलव सात दो दो पाँच। अब हमें करना क्या है? सबसे पहले जैसे हम भाग करते हैं, लेकिन इसमें करने का ढंग मैंने बताया था थोड़ा अलग है। तो आप पहले देखिए आपके पास है दो, इसको हमें इसका वर्गमूल निकालना है। तो एक बात याद रखिएगा, यहाँ पर आप जो संख्या रखेंगे उसको उतनी ही संख्या से गुणा करना पड़ेगा और वो संख्या या तो इसके बराबर आए या दो से कम आए। तो मतलब दो से ज़्यादा आएगी तो हम तो फिर घटा तो सकते ही नहीं जैसे भाग करते हैं। तो इसलिए या तो दो आए या दो से कम आए। तो ऐसी संख्या सिर्फ़ एक ही हो सकती है क्योंकि अगर हम एक यहाँ पे रखेंगे तो गुणा भी हमें एक से करना पड़ेगा और अगर हम दो यहाँ पर रखेंगे तो हमें गुणा भी कितने से करना पड़ेगा? दो से गुणा करना पड़ेगा। तो दो दूनी चार हो जाएगा जो कि दो से ज़्यादा है तो इसलिए एक पर ही जाएगा एक एक कम एक। अब यहाँ हमने इसको घटा किया तो दो में से एक गया एक तो यहाँ बच गया, लेकिन जितना हमारा ये उत्तर आया एक, इसको अब हमें इसके नीचे जोड़ना है। जितना आपका आंसर में नंबर आएगा उसको आपने उसी नंबर के नीचे लगाकर जोड़ना भी है। तो एक और एक कितने हो गए? दो। और यहाँ पर बचा था एक। अब ये तो छोटा है तो हम पॉइंट लगाते हैं क्योंकि अगला हमारा नंबर पॉइंट का है, पॉइंट लगाना पड़ेगा आपको, दशमलव लगाना पड़ेगा। फिर उसके बाद से दो नंबर इकट्ठे लेने हैं, यहाँ पर जो भी काम होगा जोड़े में होगा। तो दो नंबर का जोड़ा ऊपर से आया बहत्तर का, तो अब यहाँ तो बन गया दो और दशमलव हमने लगा दिया उत्तर में, क्योंकि दशमलव ही आएगा, इसके बाद फिर हम बहत्तर उतारेंगे। अब हम इसको एक सौ बहत्तर काउंट करेंगे, ना कि एक दशमलव सात दो। अब आपको दो के साथ ऐसा अंक लगाना है क्योंकि जो अंक आप यहाँ पर लगाओगे उसको आपको उत्तर में भी लगाना पड़ेगा।
तो सोचो, अगर मैं यहाँ पर पाँच लगाऊँ तो पच्चीस पच्चीस गुणा पाँच, एक सौ पच्चीस। छः लगा के भी देखूँगा, कहीं इससे फाल मतलब इससे ज़्यादा वाला यूज़ ना हो। छः लगा के देखा तो आया एक सौ छप्पन, क्योंकि छब्बीस को छः से गुणा किया आया एक सौ छप्पन। सात लगा के भी देखो, सात लगाते हैं तो हमारा उत्तर ज़्यादा आता है एक सौ बहत्तर से, तो इसलिए हमने छः लगाया। तो जब हम छः यहाँ पर लगाएँगे तो छः हमें उत्तर में भी लगाना पड़ेगा। तो छब्बीस छिक्का एक सौ छप्पन। अब फिर दोबारा माइनस करो, जब माइनस किया तो उत्तर बचा सोलह, और जितना हमने उत्तर में लगाया छः उतना ही उसके नीचे लगाना पड़ेगा और उसको 26 में 6 को जोड़ना पड़ेगा। तो अब हमारा यहाँ पर बन गई संख्या 32 और यहाँ पर है 16। इसकी मदद के लिए अगला जोड़ा उतरेगा, बन जाएगा 1625। अब यहाँ पर 32 के साथ हमें कौन सा एक अंक लगाना पड़ेगा जो यहाँ पर भी लगाएँगे और ऊपर भी लगाएँगे, क्योंकि जो यहाँ पर लगेगा वही सेम आंसर में भी लगेगा। तो जब हमने करके देखा, गुणा कर करके देखा, अगर देखो 21 एक लगाएँगे तो 321 एकम 321 ये तो बहुत कम है। 322 लगाया, 322 दूनी लगाना पड़ेगा, क्योंकि दो अगर यहाँ लग गया 322 तो दो पर जाएगा, यानी 322 दूनी गुणा करना पड़ेगा ना। तीन लगाएँगे, चार लगाएँगे, तो पाँच जब लगाते हैं तो हम देखते हैं कि हमारा पूरा का पूरा भाग हो जाता है। तो पाँच लगाया यहाँ पर और पाँच लगाया यहाँ पर, तो 325 पंजे 1625 पूरे होते हैं। तो यहाँ पर जब माइनस किया कुछ नहीं बचा अब हमारा, और ऊपर भी कुछ नहीं बचा भाग यहाँ पे वर्गमूल निकालने के लिए, और नीचे भी कुछ नहीं बचा। तो जो हमारा उत्तर बना वो बना एक दशमलव छः पाँच। अब दूसरे प्रश्न को देखते हैं। जीरो दशमलव नौ का तीन दशमलव स्थानों तक वर्गमूल ज्ञात कीजिए, यानी आंसर में आंसर हमें तब तक निकालते रहना है तब तक जब तक कि दशमलव के बाद तीन अंक ना आ जाएं। तो पहला स्टेप तो वही है कि जोड़े बनाओ। जोड़े बनाने के लिए दशमलव से पहले तो जीरो है, उसका तो जोड़ा क्या बनेगा। फिर नौ है तो नौ के बाद एक जीरो हम अपने आप से लगा सकते हैं, तो जीरो दशमलव नौ जीरो बन जाएगा। अभी हम इसको करके देखते हैं। तो जब हमने करके देखा तो स्टार्टिंग ही हमारा दशमलव से हो रहा है, तो आंसर में भी दशमलव लगा देंगे। अब सबसे पहले कितना है, नौ, तो नौ और नौ और जीरो नब्बे है वो। तो देखो किस पे जाएगा। अगर हम यहाँ पर दो लगाते हैं तो यहाँ पे भी दो लगाएंगे, दो दूनी चार बहुत कम है, तीन तिया नौ बहुत कम है, चार चौक सोलह कम है, पाँच पंजे पच्चीस, छः छः, क्योंकि छः और छः छः जो यहाँ लगाओगे उसको ऊपर से गुना भी करोगे। सात लगा के देखा, सात सत्ते उनचास, आठ अट्ठे चौंसठ, नौ नेम इक्यासी पे पूरा चला जाएगा, नौ पूरा नहीं जाएगा, नौ इधर लगाएंगे, नौ इधर लगाएंगे, नौ नेम इक्यासी, ये गुणा होता है, इक्यासी लगा दिया। अब जितना हमने यहाँ लगाया उसको हमने इसके नीचे जमा करना है, तो ये बन जाएगा नौ नौ अट्ठारह।
और यहाँ नब्बे में से इक्यासी को माइनस करेंगे तो उत्तर आएगा नौ। फिर दोबारा से एक जो है, अब हम क्या करेंगे कि ऊपर से एक जोड़ा उतारेंगे डबल ज़ीरो का तो वो बन जाएगा नौ सौ। अब यहाँ तो हो गया अट्ठारह। अब ऐसा अंक लगाना है जो यहाँ पे भी लगेगा और यहाँ पर भी लगेगा और फिर वो पूरा गुणा होगा। तो हमने देखा चार आएगा, एक सौ चौरासी बन जाएगा, एक सौ चौरासी चौक सात सौ छत्तीस पे चल जाएगा, क्योंकि पाँच लगाने पर एक सौ पिचासी पंजे करना पड़ेगा, एक सौ पचासी को पाँच से गुना करना पड़ेगा तो वो ज़्यादा होता है। तो जब हमने चार से करा तो सात सौ छत्तीस आया, तो एक सौ चौरासी चौक सात सौ छत्तीस, फिर नौ सौ में से घटा करेंगे क्योंकि हमने तीन अंकों तक निकालना है, तो बचा एक सौ चौंसठ। और यहाँ पर एक सौ चौरासी क्योंकि ऊपर चार लगाया तो इसमें चार और जोड़ना पड़ेगा तो बन जाएगा एक सौ अट्ठासी। अब ऐसा अंक सोचना है जो 16,400 से कम आए या उसके बराबर आए। तो आठ जब हम लगा के देखते हैं, यानी एक हज़ार आठ सौ अट्ठासी लगा के देखते हैं, तो ऊपर भी आठ लगाना पड़ेगा, क्योंकि क्योंकि यहाँ आठ लगाएँगे तो ऊपर भी आठ लगाना पड़ेगा उत्तर में। तो ये बना एक हज़ार आठ सौ अट्ठासी को आठ से गुना किया तो हमारा उत्तर बनेगा पंद्रह हज़ार एक सौ चार, जो कि इससे कम है, क्योंकि अगर मैं यहाँ पर नौ लगा दूँ तो नौ लगाऊँगा तो ऊपर भी नौ लगाना पड़ेगा, जो कि बहुत ज़्यादा हो जाएगा। तो इसलिए मैंने आठ लगा के किया गुणा, तो अब बना पंद्रह हज़ार एक सौ चार। ये माइनस किया, उत्तर बचा बारह सौ छियानवे और हमारे दशमलव के बाद तीन अंक हो भी गए हैं, तो उत्तर हमारा बन गया जीरो दशमलव नौ चार आठ। चलिए अब हम अभ्यास के प्रश्न करते हैं। तो प्रश्न है, निम्नलिखित दशमलव संख्याओं का वर्गमूल तीन दशमलव स्थानों तक ज्ञात करें, यानी आपको आंसर जब तक निकालते रहना है जब तक दशमलव के बाद तीन अंक हमारे उत्तर में ना आ जाएँ। तो पहली संख्या है तेईस दशमलव चार पाँच तीन। सबसे पहला स्टेप जोड़े बनाना है, तो मैंने यहाँ पर एक तो जोड़ा बन गया तेईस का, दूसरा बना पैंतालीस का, तीन अकेला रह गया, कोई बात नहीं, उसके साथ एक जीरो लगा सकते हैं, तो वो बन जाएगा तीस, यानी ये जोड़े इस समय बन गए। याद रखिएगा, बार बार कह रहा हूँ, अब जो तेईस है, अब हमें तेईस को ऐसे अंक से भाग करना है जो यहाँ पर भी वही लगेगा और ऊपर भी आंसर में वही लगेगा और वो आपस में गुणा होंगे। तो अगर मैं दो यहाँ पे रखूँ और ऊपर भी दो रखूंगा तो दो दूनी चार होंगे जो कि कम है। फिर तीन यहाँ पे रखूंगा तो तीन भी उत्तर में रखना पड़ेगा, तो तीन तिया नौ कम है। चार रख के देखा, चार गुना चार सोलह हो सकता है, लेकिन पाँच भी रख के देख लो एक बार, पाँच से पाँच को करा तो पच्चीस आया जो कि तेईस से ज़्यादा है, इसलिए चार पे जाएगा। चार यहाँ पे लिखेंगे तो चार ही हमें उत्तर में भी लिखना पड़ेगा क्योंकि ये वर्गमूल है, तो हमें जोड़े में काम करना है, जैसा हम कर रहे हैं सेम वैसा ही उसका उत्तर में भी हमें लिखना पड़ेगा। तो चार चौक सोलह पे जाएगा। अब जब चार चौक सोलह हुआ तो तेईस में से सोलह गए सात, क्योंकि माइनस करते जाना है हमें। और यहाँ पर इस चार के नीचे क्योंकि ऊपर उत्तर में चार आया तो हमें चार ही जोड़ना पड़ेगा इसमें, तो चार और चार मिलके कितने हो गए आठ।
अब यहाँ पर बचा सात और पॉइंट का पॉइंट ऊपर आ गया, दशमलव का दशमलव। ऊपर से उतार लेंगे हम सीधा पैंतालीस को। तो अब बन गया ये कितना? सात सौ पैंतालीस। अब ऐसी संख्या सोचनी है आठ के साथ जो जो भी अंक लगेगा वो उत्तर में भी वही अंक लगेगा। तो एक लगाएँगे तो उत्तर में भी एक लगेगा तो वो तो इक्यासी, एकम इक्यासी हो जाएगा, जो कि बहुत छोटा होगा उससे। तो हमें ऐसा करना है जो उससे कम हो या उसके बराबर हो, उससे ज़्यादा ना हो, सात सौ पैंतालीस से ज़्यादा ना हो। तो हमने करके जब गुणा कर करके देखा तो आठ पे जाएगा। तो यहाँ पर अगर हम आठ लिखेंगे तो ये अट्ठासी बन जाएगा। तो अट्ठासी और ऊपर भी हमें आठ लिखना पड़ेगा तो इन दोनों को जब आपस में गुना करेंगे अट्ठासी गुना आठ तो ये बनता है सात सौ चार। अब फिर दोबारा से घटा किया तो हमारा कितना बना? हमारा उत्तर आया इकतालीस। अब इकतालीस और इधर ऊपर आंसर में आठ लिखा तो अट्ठासी में आठ ही को जमा करना पड़ेगा तो बन गया छियानवे। अब इकतालीस तो बहुत छोटा है तो ऊपर से इसका ताकत बढ़ाने के लिए तीस और उतर जाएगा, जोड़े में उतरेगा तो बन गया चार हज़ार एक सौ तीस। अब हमें छियानवे के साथ एक ऐसा अंक जोड़ना है जिसको गुणा करने पर इससे कम आए या इसके बराबर आए। तो चार से गुणा करेंगे तो सॉरी चार अंक लगाएँगे तो नौ सौ चौंसठ बन जाएगा। ऊपर भी उत्तर में भी चार लगाना पड़ेगा और इनको आपस में गुणा करना पड़ेगा। नौ सौ चौंसठ नौ सौ चौंसठ गुणा चार करना पड़ेगा। तो हमारा उत्तर आएगा तीन हजार आठ सौ छप्पन। अब क्या करेंगे? घटा करेंगे तो उत्तर बनेगा दो सौ चौहत्तर, क्योंकि अभी दो ही अंक हुए हैं, तीन अंकों तक निकालना है हमें। चार हमने उत्तर में लिखा तो नौ सौ चौंसठ में चार को जोड़ेंगे तो बन जाएगा नौ सौ अड़सठ, और यहाँ पर बन जाएगा दो सौ चौहत्तर, और इसकी सहायता के लिए हम दो जीरो और लगा के उसको नीचे उतार सकते हैं। तो अब बन गया सत्ताईस हजार चार सौ। अब यहाँ पे नौ सौ अड़सठ के साथ एक अंक लगाना है, जो कि फिर ऊपर भी लगाएँगे और आपस में उसको गुणा करेंगे। तो एक लगाएँगे तो नौ सौ, नौ हजार छह सौ इक्यासी एकम बन जाएगा, लेकिन हमें थोड़ा और ज़्यादा चाहिए। दो लगा के देखा तो बनेगा उन्नीस हजार तीन सौ चौंसठ, और तीन लगा के देखेंगे तो वो सत्ताईस हजार से ज़्यादा हो जाएगा, इसलिए हम उसको यूज़ नहीं करेंगे। तो अब दो पे जाएगा तो नौ हजार छह सौ बयासी गुणा दो, ये बन जाएगा उन्नीस हजार तीन सौ चौंसठ। तो इसका उत्तर बस हम इसको यहीं पर करके छोड़ देते हैं, क्योंकि हमारे उत्तर में दशमलव के बाद तीन अंक हो चुके हैं। तो उत्तर बन जाएगा चार दशमलव आठ चार दो। फिर है एक दशमलव छः सात। फिर वैसे ही करेंगे, जोड़े बनाएँगे। जोड़े बनाने के बाद ये जो पूर्णांक है ये तो एक ही है, तो अब देखो एक पे ही जाएगा, एक गुणा एक एक हो जाएगा, तो एक में से एक गया जीरो। अब क्योंकि हमने यहाँ पर उत्तर में एक लिखा है तो इसके नीचे भी हमें एक ही लिखना पड़ेगा और यहाँ इसको जमा करना पड़ेगा। तो एक और एक कितने बन गए? दो।
अब दशमलव का दशमलव, क्योंकि बीच में यहाँ दशमलव है, उसके बाद दशमलव। उसके बाद अब हम क्या करेंगे, इकट्ठा सर छः और सात को उतारेंगे तो सड़सठ बन जाएगा। अब दो के साथ कोई ऐसी संख्या जो कि ऊपर भी लगाएँगे, फिर उनको आपस में सेम कोई गुना करना पड़ेगा। अगर तेईस, तीन लगाते हो तो तेईस गुना तीन करना पड़ेगा। एक लगाते हो तो इक्कीस गुना एक करना पड़ेगा। इस तरीके से तो हमें जब हमने लगाया तो दो ही लगाना पड़ेगा, बाईस गुणा दो, वो चवालीस बन जाएगा। फिर हम घटा करेंगे सड़सठ में से चवालीस को घटा किया, तेईस आया। और इधर क्योंकि ऊपर उत्तर में दो लगाया तो हमें बाईस के नीचे भी दो ही लगाना पड़ेगा और वो बन जाएगा चौबीस। और यहाँ पर बन जाएगा तेईस, इसकी सहायता के लिए दो ज़ीरो अपने आप से लगा दो, वो नीचे उतर के आएँगे तो अब बन गया दो हज़ार तीन सौ। अब दो हज़ार तीन सौ दो हज़ार तीन सौ। अब हम यहाँ पर कौन सा अंक लगाएँ जिसको गुणा करने पर इसके बराबर आए या इससे कम आए? तो हमने लगा के देखा नौ। तो दो सौ उनचास और यहाँ पे भी नौ लगाना पड़ेगा तो दो सौ उनचास गुना नौ ये बन जाएगा दो हज़ार दो सौ इकतालीस। अब क्योंकि ऊपर नौ लगाया है तो दो सौ उनचास के नीचे भी नौ ही लगाना पड़ेगा और ये बन जाएगा दो सौ अट्ठावन और यहाँ पर बन जाएगा उनसठ। ये तो बहुत कम है, ऊपर दो ज़ीरो लगा के उन्हें नीचे उतारा तो बन गया पाँच हज़ार नौ सौ। अब दो सौ अट्ठावन बन जाएगा यहाँ पे क्योंकि नौ जमा करा तो दो सौ अट्ठावन बना। अब एक अंक और लगाना है जो यहाँ लगाएँ और यहाँ पर भी लगाना पड़ेगा और उनको आपस में गुना करने पर इससे कम आए। तो बन, हमें दो पे ही जाएगा ये तो ये बन जाएगा पच्चीस सौ बयासी और इधर भी दो आ जाएगा तो ये आपस में गुणा होंगे दो हज़ार पाँच सौ बयासी गुना दो, पाँच हज़ार एक सौ इकसठ। और अब हमें आगे करके देखने की ज़रूरत नहीं क्योंकि हमारे उत्तर में दशमलव के बाद तीन अंक आ चुके हैं, ये हमारा उत्तर है। इसी तरह से तीसरा प्रश्न भी होगा दो सौ नवासी दशमलव सात, इसको भी हम पहले जोड़े बनाएँगे और क्योंकि दशमलव के बाद एक ही अंक है तो आप ज़ीरो अपने आप से लगा के उसका जोड़ा बना सकते हैं। तो इधर भी जोड़े बनाए तो यहाँ पर नवासी का तो जोड़ा बन गया लेकिन दो अकेला रह गया। अब फिर दोबारा से बिल्कुल वैसे ही करेंगे, पहले हम दो को भाग करेंगे लेकिन इसमें भाग कैसे करेंगे, जोड़े में करेंगे। जो यहाँ लिखते हैं वही हमें यहाँ पर भी लिखना पड़ता है। तो ये एक पर ही जाएगा, दो रखेंगे तो दो तो ज़्यादा हो जाएगा क्योंकि दो यहाँ रखेंगे तो दो यहाँ पे रखेंगे और दोनों को आपस में गुणा करेंगे तो दो दूनी चार हो जाएगा, वो ज़्यादा है, एक पे ही जाएगा, एक एकम एक। फिर यहाँ एक लगाया तो यहाँ पर भी एक लगाना पड़ेगा उत्तर में, क्योंकि एक है, एक और एक जमा करेंगे यहाँ बन गया दो और यहाँ पर आया एक, ऊपर से उतारा नवासी बन गया एक सौ नवासी। अब दो के साथ कौन सा अंक लगाएँ जो ऊपर भी गुना करने पर इसके बराबर आए या कम आए, तो सात लगाने पर ये पूरा चला जाता है, सत्ताईस सत्ते एक सौ नवासी होते हैं।
फिर लगा दो अपना दशमलव, क्योंकि दशमलव आ रहा है, उसके बाद के अंक लेने हैं ना तो पहले दशमलव लगाना पड़ेगा। और यहाँ पर 27 में क्योंकि सात ऊपर लगाया है तो हमें यहाँ पे भी सात लगाना पड़ेगा, तो 27 और सात चौंतीस। अब यहाँ पर 70 से काम बन नहीं रहा था, इसलिए ज़ीरो लगाया, जैसे भाग में करते हैं। तो ऊपर से ज़ीरो लगाया तो ये बन गया एक ज़ीरो इधर लगा के 700। अब यहाँ बन गया चौंतीस, एक अंक लगाएँगे दो तो तीन सौ बयालीस, तीन सौ बयालीस दूनी छः सौ चौरासी बन जाएगा। फिर बचा सोलह, नहीं जा सकता, फिर एक ज़ीरो लगा दिया और यहाँ पे दो जोड़ेंगे तीन सौ चवालीस। बस हमें आगे करके देखने की जरूरत नहीं, क्योंकि दशमलव के बाद तीन अंक मिल चुके हैं। इसी तरह से चौथा भाग भी हम बिल्कुल इसी तरीके से करेंगे। चार सौ छप्पन दशमलव एक दो तीन जोड़े बनाएँगे, बिल्कुल वैसे ही करते जाएँगे। पहला जाएगा दो दूनी चार पे, चार पूरा चला गया, छप्पन उतारेंगे पूरा, और यहाँ पर क्योंकि दो लगाया है तो यहाँ पे भी दो लगेगा, चार बन गया। फिर एक अंक लगा के इकतालीस बना, इकतालीस एकम इकतालीस घटा किया। फिर इसके बाद इकतालीस में एक, क्योंकि उत्तर में एक लगाया तो यहाँ पर भी एक लगा के उसको जमा करेंगे। जो यहाँ पे लगाएँगे वही यहाँ पर इसके नीचे जमा करेंगे, तो ये बन गया बयालीस। फिर इस तीन पे जाएगा तो चार सौ तेईस दिया, पंद्रह सौ बारह, और इस तरीके से आप देखिएगा हम अपना उत्तर निकालेंगे। दशमलव के तीन अंकों तक हमें ये करना है। तो मेरे इस तरह समझाने से अगर आपको थोड़ा सा भी समझ में आया हो तो इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और बहुत ज़्यादा शेयर भी कीजिए। और हाँ, मेरे साथ इसी तरह worksheet को समझते रहिए, लेकिन ध्यान और मन लगाकर पूरी मेहनत और लगन के साथ पढ़ते रहिए। और अगर आपको कोरोना वायरस से बचना है तो मास्क जरूर पहन के रखिएगा, क्योंकि जब तक दवाई नहीं तब तक कोई ढिलाई नहीं। धन्यवाद।